वक्त हमेशा एकसा नहीं होता यहाँ कहानी एक खुबसुर औरत की है जिनका नाम सरला देवी था वो एक प्रैमरी स्कूल टीचर थी यह बात 1960 के वक्त की है जब देश में छुआ छूत पुरी तरह चाया हुआ था सरला देवी स्कूल पढ़ाने जाती थी लेकिन उस स्कूल में आये बच्चों को हाथ नहीं लगाती थी यहाँ तक की बच्चों को सक्त हिदायत थी कि वह मैडम से एक फीट की दूरी से बात करे उनकी कितावें तक को वह हाथ नहीं लगाती थी स्कूल की अलावा उनके घर में भी कुछ इस तरह के ही नियम थे साती वह बहुत सुन्दर थी और उने सुन्दर देखने वाली महलाओं से दोस्ती करना पसंद था साफ सफाई से रहना सरला देवी को बहुत पसंद था वो बिस्तर पर एक सल भी देखना पसंद नहीं करती थी यहां तक कि छोट-छोटे बच्चों को भी वो प्यार नहीं करती थी क्योंकि कहीं वो गंदगी न कर दे उन्हें तौफे देती थी, खाने की अच्छी चीज़ें देती थी दिल से दुआ भी देती थी, पर उन्हें कभी अपनी गोर में नहीं बिठाती थी और नहीं अपने बैट पर, क्योंकि उन्हें हमेशा बच्चों के गंदे कर देने का डर होता थी वक्त बीत गया, सरला देवी की उम्र सत्तर वर्स हो गई उनके पास उनकी एक बेटी रहती थी अब सरला देवी को एक बहुत बुरी बीमारी हो गई थी ना वो चल सकती थी, ना किसी के सहाय के बिना एक करवट बदल सकती थी और उनका शरीक दुरबल हो गया था जिसे देख कोई भी डर जाए उनकी बेटी उनकी पूरी सेवा करती थी पर फिर भी कई बार सल्ला देवी जी घंटों गंदगी में पड़ी रहती जिन नौकरों से सल्ला देवी अपने आपको दूर रखती थी आज वो उनके सहारे के बेना एक पल भी नहीं रह सकती थी सल्ला देवी दिल की बुरी नहीं थी पर जीवर में जिन बातों को लेकर वैस सबसे जारा चड़ती और अंजाने में ही सही पर दूसरों का दिल दुखाती थी बुड़ा पेम में उने इन परेशानियों को जीना पड़ा वो वक्त कभी समान नहीं रहता वक्त के इसाथ सब कुछ बदल जाता है लेकिन अपने व्यवार को इस तरह रखें कि कभी भी वक्त के आगे आपको जुबनाना पड़े केते हैं इंसान जिस चीज़न से भागता है उसे उसका सामना करना पड़ता है इसलिए कभी किसी चीज़न से ग्रणा न पाले और शारिक सुन्दरता कभी नहीं ठिकती ना उस पर अभिमान करना चाहिए और ना ही किसी को उसके रूम के लिए कोसना चाहिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने धन्यवार